तो गाईज कल हमने एक रियक्शन किया था डेफ कॉन एल्बम के पार्ट वन पर जो के तरसेम जसर की आई है पिलहाल ही हमारे सामने उनके यूटुब वहली जलता रेकड्स चैनल पर जिसका पहला वीडियो सॉंग था रोजबर्ड जिसके बारे में मैंने बहुत से बातें ब लगे और पता नहीं क्यों उन्होंने सॉंग यह क्यों बनाए आज हम उसी एल्बम का सेकेंड ट्रैक उस पर रियक्शन करेंगे उसको सुनेंगे और उसके बारे में रिव्यूज देंगे और आपके रिव्यूज जानेंगे कि आपके क्या कॉमेंट्स हैं विदाउट बेस यहां पर आपको रियक्शन और गेमिंग लेटेड कॉंटेंट बर्बर के मिलता तो सब्सक्राइब कर ले जाए यह तो लेडी का लाच टीबड़ी तो बड़ी है जो अच्छान यानी तडी देग वाड़ो मुच खडी देगे शीचाड़न टाकी विच्छों बालाम के आड़े रंग देया भैन देगे उत्तों याट टैन देग लंग देने भोगरे भी हाथ बनके ओमार्ट बान देग मलतां धी डार लागे तो रे सरदार दोगलेते टाउटा सात 모습 रहें देने जां की मरिगन नाचौटाAm जीब कैन देने विच यवार बंत राभ जे जात भाउध देने जां की मरिगन नाचौटा जूटा जी जातर बाइन difाक तो चपक। कादी बदमाशी गाड़ पोड़ सदे रखे जेप सी पैलट दी सनाइप पाउंद येक ने कादा वैली जी ने कुछ काम लई ना कीता बी साल ना तोने बंदी जो असूला देने पके शाट पैसा खटी दे जमीर बले या बंदे वेरले ही सरकारा नाड खाइं देने टाइम शाइन मोंटा करे राइम रूबी गाउन काड़ी विच कार जाक लाइम पुठी मात साच जमा करे यात नजरांतों बचनली टांक दानी लाइम आइड ना दे बाज दे गरोप कुझ हार ले दी बाकी चुप सपीड याडी टेक्टा दू बोक ओ लागत ने लोक तो ही रोका बोज जसड दे जोनी एनी गीतने वले पैली वार साम जाच कि थे पैंदेने मरीक ना चोटा जीनू जीब खेंदेने विच यू के हैर बंतर आज जाट केंदेने कटे डीमन हो जाओ ज़ेक्ते भोड दे ट्रक किसे दी लाग काड़ी यूत लाया डेडर लाख नाउंडीर फार मते पान दाय वाट यूएस बैठे कई वांटड जे जाट ए आर पंतराथे वालनेट बाट पान दाय आकडाथे चीर दाय पाट यारादियां यारियां ने पले साड़े नी वेली जियां ताले ओकुडे सानू कैंदेने मरिकना चोटा जीनू जीप कैंदेने विच यार पंतराथे जाट बाइंदेने तो वही अब बता दू मैं आपको अपना ओनेस्ट ओपिनियन और अपना ओनेस्ट रिव्यू इसके बारे में जिसको वजीर पातर ने म्यूजिक दिया है और आई थिंक वूसी बंदे ने ही मिक्स किया है डैंस ने मिक्समास्टर डैंस ही है और म्यूजिक है वजीर पातर का और पहली बार मिरको तरसीम देसर को सुनकर ऐसे लगा यह यह हिप-पोप स्टाइल एक स्लो वर्ग में राइविंग कर रहे हैं बहुत माहल बाकमाल की राइमिंग सी और पर्सनली मेरे को अच्छी लगी और यह सोंग है मतलब एक ऐसी वाइब वाला के हां कुछ करना है और मतलब मोटिवेशनल ही कह सकते हैं एक तरह है का अपना एटिड्यूड है तो एटिड्यूड वाला सौंग है और लिरिक्स में नो बहुत वदिया लग गया पर्सनली ते इननो ते रिपीट ते सून वाला है लगाता टी किता क्योंकि एलिमेंट्स जो यूज किते हैं ना न यार भहुत गैंग स्टा फिल मेंग स्टाइल पुल गैंग स्टाइल फिल वाले थी अमेरिकन बुल तो बाद बुल जाई सो इस्ती रेक्शन होईगा चालू का लेना सब्सक्राइब काल इसे टाइम ते मिल यहां इस अ आपनी वेल्यू पनानी हैं ते पैशा गमाना ही करें